तो हेलो एवरीवन दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एडोब फोटोशॉप 7.0 या फिर आपके पास कोई भी फोटोशॉप है तो उसमें आप इस प्रकार का thumbnail कैसे बनाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इस प्रकार का thumbnail जो है कि अभी यूट्यूब पर बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है। तो दोस्तों जैसा कि आप मनोज डो को देख लीजिए या फिर आप क्रिएटर सर्च को देख लीजिए या मंगेश कुमार यूट्यूबर क्या है, इन सबको देख लीजिए, सभी अभी इसी प्रकार का thumbnail बना करके अपने वीडियोज़ के ऊपर इस thumbnail को यूज़ करते हैं, ठीक है। और दोस्तों कई सारे वीडियो में मैंने भी यूज किया है इस प्रकार का thumbnail, क्योंकि ये thumbnail अभी नया है और देखने में कुछ सुंदर सा लग रहा है, जो कि पहले अलग से ही पता चल जाएगा कि ये आपका वीडियो है, ठीक है। तो इस प्रकार का thumbnail अगर आप भी बनाना चाहते हैं, इससे भी बेटर तरीके से आप thumbnail बनाना चाहते हैं तो आप किस प्रकार से बनाएंगे, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिए। हम इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे कि आपको thumbnail इस प्रकार का कैसे बनाते हैं और क्या-क्या चीज़ को इसमें यूज़ करना होता है। तो दोस्तों इस प्रकार का thumbnail बनाने के लिए आपको बिल्कुल भी कोई परेशानी नहीं होगी, बिल्कुल भी इजी स्टेप्स में आप इस प्रकार का thumbnail क्रिएट कर पाएंगे, ठीक है। और बहुत ही आसान तरीके से, वो भी एडोब फोटोशॉप 7.0 के अंदर या फिर आपके पास कोई भी फोटोशॉप है उसमें भी आप इस प्रकार का thumbnail यूज करेंगे। तो दोस्तों कैसे बनाएंगे इस thumbnail को, तो आइए वीडियो में जानते हैं। तो दोस्तों वीडियो में जाने से पहले जो है कि दोस्तों सबसे पहले अगर वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो भी कमेंट कीजिए और नहीं लगे तो भी कमेंट कीजिए, कि ठीक है दोस्तों। क्योंकि अगर आप वीडियो को देखते हैं तो कमेंट्स नहीं करते हैं तो उससे क्या होता है, मुझे लगता है कि भाई वीडियो में क्या है नहीं है, क्या गलत है क्या सही है। तो आप लोग अगर देखते हैं तो कमेंट्स जरूर कीजिए, क्योंकि अगर आप कमेंट करते हैं तो इससे हमें प्रेरणा मिलती है कि नहीं मैं अच्छे वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। अगर मैं गलत वीडियो बनाता हूँ तो आप गलत ही कमेंट लिख दो कि भाई इस प्रकार का thumbnail मैं तो पहले से जानता हूँ, या फिर कुछ भी, या फिर मैं इस प्रकार का नहीं इस प्रकार का बनाऊं, तो मैं क्या करूंगा कि उस प्रकार के आपके लिए वीडियो अपलोड करते रहूंगा, ठीक है दोस्तों। तो आप हमें कमेंट्स करना ना भूलें, क्योंकि कमेंट्स कीजिएगा तभी जो है कि आपके लिए हम और सी और भी सारे वीडियो लेकर के आएंगे, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले, ताकि इसी तरह का लेटेस्ट से लेटेस्ट नॉलेजेबल वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो ठीक है दोस्तों, चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए कि दोस्तों सबसे पहले आपको इस प्रकार का thumbnail बनाने के लिए आपको क्या करना होता है, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर इसका साइज जो है आपको मैं दिखा देता हूं कि कितना साइज है इस thumbnail का, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों देख रहे हैं व्हाइट हाइट, तो दोस्तों इसका व्हाइट है 1280 और हाइट है 720 और यहां रहेगा पिक्सल, ठीक है दोस्तों, पिक्सल। तो दोस्तों यहां पर हम क्या करते हैं, एक न्यू पेज लेते हैं, ठीक है। तो न्यू पेज के लिए शॉर्टकट की है हमारे की, आ, की कंट्रोल और एन, ठीक है दोस्तों। अपने कीबोर्ड में प्रेस करेंगे कंट्रोल प्लस एन, ठीक है। कंट्रोल प्लस एन करने के बाद दोस्तों यहां पर आप हाइट में लिखेंगे, यहां पर व्हाइट में बारह अस्सी, ठीक है दोस्तों, और यहां लिखेंगे सात बीस, ठीक है दोस्तों, सात बीस। और रेगुलेशन यहां पर आपको बहत्तर ही रखना है, या फिर आप पचहत्तर अस्सी सौ भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बहत्तर ही रखिए, ठीक है, बेस्ट रहेगा।
उसके बाद दोस्तों अगर यहाँ पर आपको साइज नहीं याद है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी आपको मिल जाता है बारह अस्सी एक्स सात बीस एच डी टी वी सात सौ बीस पी, तो आप इसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों कर लेंगे यहाँ पर ओके, ठीक है। यहाँ पर आपको टाइप करना है ओनली फॉर बारह अस्सी और यहाँ पर सात बीस और यहाँ पिक्चर ही रहेगा, ठीक है। और यहाँ भी आपको यही चीज रहेगा, देख लीजिए पिक्चर बाई इंचेस, ठीक है। और यहाँ ये हो गया रेगुलेशन, ये हो गया हाइट, ये हो गया वाइट, यानी ये हो गया हमारा चौड़ाई और ये हो गया हमारा लंबाई, ठीक है। उसके बाद हम करेंगे यहाँ से ओके। ओके कर देने के बाद दोस्तों देखिए कि ये हमारा थंबनेल का जो साइज होता है वो साइज यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, इसमें हम क्या करेंगे, एक कलर को फिल कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हम एक कोई कलर को भी फिल कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक कलर फिल कर लेते हैं और इस, इस टूल का यूज करेंगे। इस टूल को यूज करने के बाद यहाँ पर हम इस टूल को यूज कर लेंगे और टूल लेने के बाद दोस्तों ये जैसे कि हम येलो कलर लेंगे तो यहाँ पर हम येलो को क्लिक कर दिए तो ये हमारा कलर आ गया है, ठीक है। यहाँ पर इस टूल को आपको लेना है, ठीक है, प्लेन टूल को, और प्लेन टूल को लेने के बाद यहाँ पर कर देंगे आप, इस प्रकार से आपका कलर फिल हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसमें आपको क्या करना है, एक डुप्लीकेट लेयर बनाना है, ठीक है। तो आप डुप्लीकेट लेयर कैसे बनाएंगे, तो दोस्तों आप अपने कीबोर्ड में प्रेस करेंगे कंट्रोल जे, ठीक है, कंट्रोल को दबा करके रखेंगे और जे बटन को प्रेस करेंगे तो ये डुप्लीकेट लेयर बन जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर आप राइट क्लिक करेंगे ऐसे और यहाँ पर भी मिल जाएगा आपको डुप्लीकेट लेयर, ठीक है। तो इस डुप्लीकेट लेयर पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ओके कर देंगे। तो दोस्तों देखिए कि यहाँ पर आप इस प्रकार से भी लेयर बना सकते हैं या फिर आप डुप्लीकेट लेयर कंट्रोल जे भी करेंगे तो ये बन जाएगा, ठीक है। देखिए कि एक मैं और बनाता हूं कंट्रोल जे से, तो दोस्तों देखिए कि एक और बन गया, ठीक है। तो मैं एक ही लेयर बनाऊंगा क्योंकि एक ही लेयर को हमें जरूरत है। तो हम यहां से बैक हो जाता हूं कंट्रोल अल्ट जेड से, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमें अब क्या करना है, तो इसमें हम क्या करेंगे दोस्तों, यहां पर कर लेंगे इसको अब कट, ठीक है। हम अपने पेन टूल को यूज करेंगे, ठीक है। पेन टूल, पेन टूल यहां पर मिल जाएगा आपको। और पेन टूल यूज करने के लिए यहां पर देख लीजिए इस टाइमर टाइप का आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, घड़ी टाइप का, इस प्रकार से यहां पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहां पर आपका अगर क्लिक होगा तो यहां बैकग्राउंड वाले पर क्लिक करना है, यहां पर, ठीक है, इसको क्लिक करके रखना है, ठीक है। और यहां ऑटो एड डिलीट, इसमें आपको चेक मार्क नहीं है तो चेक मार्क करके रखिए, ठीक है। इस प्रकार से आप सेटअप को देख लीजिए कैसा है। इस सेटअप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको इस प्रकार से करना है। किस प्रकार से, तो दोस्तों यहाँ पर करेंगे इस प्रकार से, ऐसे क्लिक करेंगे और ऐसे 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 माउस को हम घुमाते जाएंगे, ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से हम घुमाते जाएंगे। तो दोस्तों देखिए कि ये हमारा इस प्रकार से बन गया। इसको आप जैसा बनाना चाहते हैं वैसा आप बना सकते हैं, बैक भी हो सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार से हम इसको ले जाते हैं और यहाँ पर ऐसे करके राउंड करेंगे और अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस इंटर बटन को प्रेस कर देंगे तो ये हमारा सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों अब हम क्या करेंगे, इसको हम कर देंगे डिलीट, ठीक है, डिलीट। तो दोस्तों डिलीट करेंगे तो देखिए कि ये हमारा जो है कि अंदर का बैकग्राउंड कट चुका है, ठीक है। और यहाँ हमारा आ गया ये इस प्रकार का शेप, ये हमारा एक शेप तैयार हो गया है। तो दोस्तों अगर आप इस शेप का कलर देना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ से हम इस कलर को चेंज कर देते हैं। तो यहाँ से इस कलर को देने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर कर देते हैं क्लिक, एक कोई सा भी कलर दे देते हैं। तो मैं फिलहाल दोस्तों इस कलर को चूज कर लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है, इस कलर को। और दोस्तों यहाँ पर ये वाले टूल को सिलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद इसमें ऐसे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इस लेयर को सेलेक्ट करना होगा, इस वाले लेयर पर ऐसे सेलेक्ट क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको इस टूल से ऐसे कर देना है। तो दोस्तों देखिए कि ये हमारा यहाँ पर कलर आ चुका है। उसके बाद अब हम क्या करेंगे दोस्तों, जैसे हमें इसमें कलर फिल करना है कोई दूसरा, तो हम यहाँ पर इस बैकग्राउंड वाले पर इस लेयर पर ऐसे क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, येलो कलर दे देंगे। हम बैकग्राउंड में येलो कलर हमें बहुत पसंद है तो हम यहाँ पर येलो कलर डाल देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों देखिए कि यहाँ पर मैंने येलो सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर करेंगे और इस टूल को फिर से सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आकर छोड़ देंगे। तो दोस्तों देखिए कि ये हमारा बन चुका है। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, तो दोस्तों देखिए कि सबसे पहले अब आपको क्या करना है, इस टूल को ऐसे क्लिक करेंगे और इसको आप क्या करेंगे, ऐसे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद अब क्या करेंगे, लेयर पर जाएंगे, लेयर पर जाने के बाद लेयर स्टाइल पर जाएंगे और लेयर स्टाइल पर जाने के बाद सॉरी इसको आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है, इसको सेलेक्ट कर लेना है और इसको कर लेंगे कॉपी, ठीक है, कंट्रोल सी से कॉपी कर लेंगे इसको, ठीक है, कंट्रोल सी दबाकर ऐसे सेलेक्ट करेंगे इस टूल से, मैजिक टूल से, ठीक है, और मैजिक टूल से सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल सी दबाएंगे तो ये कॉपी हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा कॉपी हो गया है। उसके बाद क्या करेंगे, तो उसके बाद दोस्तों हम करेंगे यहाँ लेयर पर क्लिक, ठीक है, लेयर लेयर स्टाइल करेंगे, ठीक है, इस वाले लेयर को आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है, देख लीजिए दोस्तों इस ऊपर वाले कॉपी वाले लेयर को। उसके बाद आप जाएंगे यहाँ layer, layer style, layer style में जाने के बाद यहाँ है ग्रेजेंट ओवरऑल, ठीक है दोस्तों, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए कि अब आपको क्या करना है, तो यहां से क्या करना है दोस्तों, इस प्रकार का कलर है तो आप यहां से ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, कुछ भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दोस्तों इस कलर को ही फिलहाल फील कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जैसे ये ऊपर में हमें ये कलर नहीं रखना है, हमें कोई और कलर देना है, तो हम क्या करेंगे, इस वाले यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ कलर आ जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे और जो कलर यहाँ से आप देना चाहते हैं दे सकते हैं। तो मैं दोस्तों इस कलर को दे देता हूँ, ठीक है, हम ओके कर देंगे। फिर यहाँ पर क्या करेंगे, ये रेड वाले भी नीचे से हटाना है तो हम इस रेड वाले पर क्लिक करेंगे और इसको कोई और कलर देना चाहते हैं तो हम दे सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों हम इस प्रकार का ये कलर को दे दिए, ठीक है। उसके बाद हम करेंगे ओके, ओके करने के बाद फिर करेंगे ओके, फिर कर देंगे ओके। अब देखिए कि दोस्तों हमारा ये यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसमें एक करेंगे एक और जो लगाते हैं जहां पर हम लिखेंगे जो हमारा टाइटल का मेन होगा, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, तो उसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, एक न्यू पेज लेंगे, कंट्रोल प्लस एन को दबा देंगे और यहां पर क्या करेंगे, एक ओके कर देंगे, ठीक है। कंट्रोल एन दबाने के बाद ओके करेंगे। ओके कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पर इस टूल से सेलेक्ट करेंगे रेक्टेंगुलर टूल से, और रेक्टेंगुलर टूल से सेलेक्ट करने के बाद ऐसे हम सेलेक्ट कर लेंगे। करने के बाद इसको कर लेंगे कॉपी, ठीक है। यहाँ से हम कर लेते हैं कॉपी और यहाँ कर देते हैं पेस्ट। तो दोस्तों देखिए कि यहाँ पर है हमारा आ चुका है। अब हम इसको कंट्रोल प्लस टी दबाएंगे अपने कीबोर्ड में, कंट्रोल प्लस टी दबाएंगे तो ये हमारा ट्रांसफॉर्म हो जाएगा कुछ इस प्रकार से, ठीक है। अब दोस्तों बारी आती है, इसको हमें थोड़ा सा ऐसे करना है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। तो अब हम क्या करेंगे, इसको हम इस प्रकार से ऐसे कर दिए हैं। अब कर देने के बाद दोस्तों अब हम क्या करेंगे, इसको हम यहाँ पर सेट कर लेते हैं। सेट कर देने के बाद अब क्या करेंगे दोस्तों, ये तो हमारा इस बीच में लग रहा है, थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है, इसको हमें रिमूव करना है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ जाएंगे, ठीक है, इरेजर टूल, इरेजर टूल पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको ये वाले सेलेक्ट करना है, ठीक है, इरेजर टूल, इसका शॉर्टकट की है दोस्तों ई, ठीक है। तो ये इरेजर टूल ले लेंगे। इरेजर टूल लेने के बाद इसका ऑपोसिटी जो है कि दोस्तों यहाँ पर हमें वही छत्तीस सैंतीस के आसपास रख लेना है, पैंतीस रख लेना है, और यहाँ पर भी आपको पैंतीस रख लेना है। उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पर आपको क्या करना है, इस ब्रश में, यहाँ ब्रश को सिलेक्ट करने के बाद जो थोड़ा इस प्रकार से ब्रश होगा, ठीक है, उस प्रकार का ब्रश हम चूज कर लेंगे। तो दोस्तों देखिए कि हम ब्रश को चूज कर लेते हैं। तो दोस्तों मैं फिलहाल इस ब्रश को चूज कर लेता हूं। अब चूज करने के बाद दोस्तों देखिए कि अब हम क्या करेंगे, इसको हम यहाँ पर ऐसे ब्रास करेंगे, ठीक है। देखिए कि दोस्तों यहाँ पर मैंने इसको ब्रास कर दिया। ब्रास कर देने के बाद दोस्तों देखिए कि अब हमारा ये यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरह से ये इफेक्ट लग चुका है और काफी खूबसूरत यह इफेक्ट हमारा दिख रहा है, दिख रहा है ना। अब इस प्रकार से आपको भी कर लेना है, है बहुत ही आसान और इजी। इसमें भी अगर कोई कलर आप फिल करना चाहते हैं तो यहाँ पर करेंगे, और यहाँ पर जैसे कि आप इसमें कोई कलर देना चाहते हैं, जैसे मैं ये कलर दे देता हूँ, और यहाँ पर आपको क्या करना है, इसमें आपको ये वाले टूल सेलेक्ट करना है और ऐसे यहाँ पर मूव करना है। तो दोस्तों देखिए कि ये हमारा सेलेक्ट हो चुका है। तो दोस्तों फिर से यहाँ पर ये आ गया, तो दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, फिर से मैं यहाँ पर कर दूंगा रिमूव, ठीक है, ऐसे इरेज कर दूंगा। तो देख रहे हैं दोस्तों इस प्रकार से बहुत आसान तरीके से आप इस टूल को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर व्हाइट ही रहने देता हूँ क्योंकि व्हाइट काफी ज्यादा सुंदर लगता है देखने में। अब दोस्तों बारी आती है कि यहाँ पर आपको कुछ लिखना है, ठीक है, तो आप कैसे लिखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर एक हमें इमेज लगाना है, एक फोटो लगाना है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास अगर ये इमेज है तो इस इमेज को आप पीएनजी में कट कर लेंगे, ठीक है, आपको पीएनजी में कट करना आता ही होगा, ठीक है। तो यहाँ से इस इमेज को हम ऐसे स्लाइड करके इसमें ला देंगे। तो दोस्तों देखिए कि ये हमारा इमेज यहाँ पर सेट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों अब इसमें हमें कुछ लिखना है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, अपने कीबोर्ड में यहाँ पर टाइप करेंगे, और ये सब आपको आता ही होगा, ठीक है दोस्तों, ये सब आप बहुत आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे फोटोशॉप, ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, photoshop 7.0 से, ठीक है दोस्तों, जैसा थंबनेल है मैं उसी प्रकार से आपको बना करके दिखा रहा हूँ। ऐसे हम इसको थोड़ा सा हॉरिजेंटल के टाइप कर लेंगे, ठीक है, हॉरिजेंटल कर लेंगे। इस प्रकार से कंट्रोल टी करेंगे और इसको जैस, जिस एंगल में आप ले जाना चाहते हैं ले जा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ हम करते हैं फोटोशॉप, ठीक है, फोटोशॉप, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर मैंने लिख दिया फोटोशॉप। फोटोशॉप लिख देने के बाद दोस्तों ये लेटर जो है कि हमारा थोड़ा बोल्ड करेंगे, ठीक है, तो लेटर को हम थोड़ा सा बोल्ड कर लेते हैं और यहाँ से हम और यहाँ पर लेटर को बोल्ड कर लेते हैं। जो भी लेटर आपको पसंद आए वो दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों मैं यहाँ से फिलहाल कोई भी एक लेटर को दे देता हूँ। एग्जाम्पल के तौर पर आप जैसा चाहे वैसा बना सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से मैं देखिए कि इस, इस फॉन्ट को यहाँ पर चूज कर लिया है और इस चूज करने के बाद दोस्तों देखिए कि मैं यहाँ से थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूँ। तो देखिए कि दोस्तों यहाँ पर मैंने लिख दिया photoshop 7.0 से, ठीक है। अब इसमें दोस्तों हम लिखेंगे थंबनेल, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हम लिख देते हैं थंबनेल, थंबनेल, ठीक है, ये हमारा टॉपिक है। तो इस टॉपिक को हम क्या करेंगे, इस व्हाइट वाले में ऐसे फिल करेंगे क्योंकि ये हमारा टॉपिक है, क्योंकि हमारा वीडियो अभी इसी पर है, इसीलिए हम इस प्रकार का थंबनेल बनाएंगे। और बनाने के बाद दोस्तों देखिए कि यहाँ पर मैंने बना दिया। अब इसको कर देते हैं, मैं आज पर कलर चेंज यहाँ से कर देंगे रेड, हम यहाँ पर कर देते हैं रेड, आपको जो पसंद आए वो कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों इसमें थोड़ा सा स्टॉक लगा देंगे ताकि अच्छे से दिखे। तो यहाँ पर जाएंगे लेयर में, लेयर में जाने के बाद स्टॉक लगाएंगे। स्टॉक लगाने के बाद यहाँ पर व्हाइट का स्टॉक दे देंगे और यहाँ पर 3 से 4 का स्टॉक देंगे, ठीक है दोस्तों। तो हम यहाँ पर 4 दिए हैं, 3 ही देते हैं, ठीक है, लेटर साइज के हिसाब से आप दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने 3 का स्टॉक दे दिया है। अब दोस्तों बारी आती है यहाँ पर, तो ये हमारा थंबनेल कुछ इस कलर से है, तो इसको आप जिस भी कलर में रखना चाहते हैं, ब्लैक व्हाइट जो उसमें भी रखना चाहते हैं रख सकते हैं। तो दोस्तों मैं फिलहाल यहाँ से इसको कर देता हूँ। फिलहाल मैं यहाँ से इसको कौन सा कलर कर दूँ, जो भी अच्छा लगे आपको कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों मैं यहाँ से कर देता हूँ इसको ये वाला कलर, ठीक है दोस्तों। तो देखिए कि इसको मैंने कर दिया इस प्रकार का कलर। अब इस प्रकार का कलर करने के बाद इसको भी हम थोड़ा एडजस्ट करेंगे। देखिए कि दोस्तों मैंने यहाँ पर इसको एडजस्ट कर दिया है। अब हम नीचे में लिखेंगे कैसे बनाएं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं कैसे, कैसे बनाएं। थोड़ा सा इसको हम छोटा सा कर लेंगे।
ठीक है दोस्तों, तो देखिए कि यहाँ पर मैंने इसको बना दिया और यहाँ पर लगा दिया। अब उसको क्या करेंगे, यहाँ पर हम इसका कलर दे देते हैं येलो। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हम कलर इसका येलो दे देते हैं और इसका जो है कि दोस्तों हम स्ट्रोक जो लगाएंगे वो ब्लैक से लगा देंगे, व्हाइट से लगाएंगे तो ये अच्छा से नहीं दिखेगा। ठीक है, आप यहाँ पर ब्लैक यूज कीजिए, व्हाइट से देख रहे हैं अच्छा नहीं दिख रहा है, यहाँ पर ब्लैक से लगाइए। ब्लैक से लगाने के बाद और यहाँ कर देंगे ओके। ओके कर देने के बाद दोस्तों देखिए कि ये हमारा यहाँ पर बन चुका है। अब दोस्तों यहाँ से इसका लेटर आप चेंज कर सकते हैं, जो भी आप लेटर देना चाहते हैं वो आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, तो दोस्तों आपको जो लेटर अच्छा लगता है उस हिसाब का लेटर आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो दोस्तों मुझे ये लेटर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है तो हम इस लेटर को यहाँ पर चूज कर लिए। और दोस्तों इसका भी लेटर आप चेंज करना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप चेंज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये लेटर भी अच्छा है लेकिन थोड़ा सा बहुत ही पतला है। ठीक है, इसको चेंज कर देंगे, यहाँ से हम इस लेटर को रहने देते हैं। ठीक है, ये लेटर काफ़ी ज़्यादा सुंदर है। अब देखिए कि दोस्तों ये थंबनेल हमारा यहाँ पर बन चुका है। इस प्रकार से हम इसको ऊपर ला देंगे और इस इफेक्ट को ऐसे सेलेक्ट करेंगे लेयर को और ऐसे ऊपर की ओर ले जाएंगे और इसको भी हम थोड़ा ऊपर कर लेंगे थंबनेल को और इसको भी थोड़ा सा हम ऐसे कर लेंगे। ठीक है, अब दोस्तों बारी आती है कि यहाँ पर एक हम थंबनेल लगा करके आपको एग्जाम्पल के तौर पर दिखाते हैं। जैसे कि आपको किसी भी चीज़ का इमेज लगाना है, जैसे आप कोई फोटो बनाना सिखाते हैं या फिर कंप्यूटर रिलेटेड सिखाते हैं या मोबाइल रिलेटेड सिखाते हैं, तो यहाँ पर आप मोबाइल का इमेजेस लगाएंगे। तो जैसे कि दोस्तों मैं अभी आपको बता रहा हूँ thumbnail कैसे बनाएं, ठीक है, इस प्रकार का। तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक थंबनेल ले लेता हूँ, कोई भी थंबनेल यहाँ पर एक यूज कर लेता हूँ। दोस्तों मैं एग्जाम्पल के तौर पर इस थंबनेल को यूज कर लेता हूँ। ठीक है, अब इस थंबनेल को यूज करने के बाद इसको हम क्या करता हूँ, यहाँ पर ऐसे ला करके छोड़ देता हूँ और कंट्रोल टी करेंगे ट्रांसफॉर्म और यहाँ से अल्ट और शिफ्ट को दबाएंगे और इस प्रकार से ऐसे ले आएंगे ताकि इसका साइज छोटा बड़ा रहो और इस प्रकार से ऐसे ट्रांसफॉर्म करके थोड़ा सा हम इसको हॉरिजेंटल के टाइप इसको क्रॉस कर देंगे। और क्रॉस करने के बाद दोस्तों देखिए कि अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस प्रकार से लगा दिए और इसमें भी हम थोड़ा सा लगा देंगे स्टॉक। तो स्टॉक लगाने के लिए लेयर में जाएंगे, लेयर स्टाइल में जाएंगे, स्टॉक में जाएंगे और यहाँ पर रेड है, ठीक है, तो रेड ही हम रहने देते हैं या फिर आप जो भी कलर लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ से ब्लू कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। ओके कर देने के बाद दोस्तों देखिए कि अब हमारा यहाँ पर ये थंबनेल काफी अच्छे तरह से बन करके रेडी हो चुका है। इसमें दोस्तों हम स्टॉक लगा देंगे तो और सुंदर लगेगा। ठीक है, तो थंबनेल और स्टॉक, स्टॉक लगाने के बाद यहाँ पर हम किस प्रकार का स्टॉक लगाएं जो कि ये अच्छा लगे। तो दोस्तों देखिए कि हम किस प्रकार का स्टॉक इसमें लगाएं। तो दोस्तों देखिए कि इसमें येलो लगाते हैं तो ऐसा है, ब्लैक लगाते हैं तो ब्लैक ही अच्छा लगता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम ब्लैक ही लगा देते हैं और इसका कलर आप चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, जिस प्रकार का आप चेंजिंग करना चाहें। ठीक है, तो आप कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों मुझे फ़िलहाल लगता है कि ये वाला सही रहेगा, तो हम ये वाला कलर चूज कर लेते हैं। देखिए कि दोस्तों ये ठीक है।
ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से आप बना सकते हैं। दोस्तों इसमें और भी आप इस थंबनेल को सुंदर बनाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर जाएंगे, इस टूल पर सेलेक्ट करेंगे और इस टूल पर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ कस्टमाइज करेंगे। ठीक है, कस्टमाइज, ठीक है, कस्टमाइज टूल पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा कुछ इस प्रकार का बहुत सारे टूल्स। तो यहाँ पर इस टूल आने के बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर इस टूल सब का यूज कर सकते हैं आप। ठीक है, इस टूल को आप यूज करेंगे। टूल करने के बाद दोस्तों इस लेयर को सिलेक्ट कर लेंगे, सबसे पहले इस लेयर को। ठीक है, तो बैकग्राउंड हमारा कॉपी लेयर है तो ये करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, तो यहाँ पर हम कर लेंगे इस टूल का यूज। ठीक है, इस टूल का और यहाँ पर इस टूल का और इस टूल का ऐसे स्लाइड करेंगे। स्लाइड करने के बाद दोस्तों हम यहाँ पर ऐसे करके और कंट्रोल इंटर करेंगे और डिलीट करेंगे। ठीक है, तो ये हमारा आ गया। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर एक और टूल का यूज करेंगे तो ऐसे हम स्लाइड करेंगे। ठीक है, और थोड़ा सा छोटा करेंगे, कंट्रोल इंटर करेंगे और यहाँ पर दोस्तों जो भी आपको कलर देना है तो कंट्रोल यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए और करने के बाद जैसे हम रेड दे देते हैं तो यहाँ पर रेड दे दिए और यहाँ पर आप कंट्रोल अल्ट दबा करके डिलीट बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको कलर फिल हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पर कोई भी कलर को लगा सकते हैं, अच्छे तरह से फील कर सकते हैं। तो देखिए कि दोस्तों यहाँ पर ये हमारा बन गया है इस प्रकार का इमेजेस। अब दोस्तों और भी लगाना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है, और भी आप लगा लीजिए। दोस्तों यहाँ पर आप ऐसे लगा लीजिए, देखते होंगे बहुत सारे हैं। यहाँ पर कंट्रोल इंटर कीजिए और दोस्तों यहाँ पर भी आप डिलीट बटन को प्रयोग कीजिए। यहाँ पर आप क्या कीजिए, और बना लीजिए, दो बना लीजिए, तीन बना लीजिए और कंट्रोल इंटर कर दीजिए, तीनों एक साथ लग जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों देखिए कि अब ये हमारा फुटेज बहुत ही काफी ज्यादा खूबसूरत दिख रहा है। ठीक है, अब दोस्तों बारी आती है, यहाँ पर अगर स्टार लगाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, इसी पर जाएंगे और इस पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा स्टार का भी टूल्स मिल जाएगा। ठीक है, ये सारे स्टार्स हैं, इस स्टार को भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ से इस स्टार को यूज कर लेता हूँ। ठीक है, और यहाँ पर इस स्टार को ऐसे लगा देंगे और यहाँ भी इस स्टार को ऐसे लगा देंगे। ठीक है, कंट्रोल एंटर करेंगे, डिलीट करेंगे। दोस्तों देखिए कि ये हमारा बन करके रेडी हो चुका है। अब दोस्तों इसका कलर आप कुछ भी देना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ से इसको करेंगे सेलेक्ट। ठीक है, तो यहाँ पर करेंगे आप इस लेयर को सेलेक्ट, बैकग्राउंड वाले को, और यहाँ पर आप इसको जो भी कलर देना चाहते हैं, मैं फिलहाल यहाँ पर यहाँ पर दे देता हूँ इस कलर को, इस कलर को और इस टूल को ऐसे सेलेक्ट करूंगा, इसमें ऐसे छोड़ दूंगा। देखिए कि दोस्तों ये हमारा कंप्लीटली यहाँ पर सारा कुछ चेंज हो चुका है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप बहुत ही आसानी से आप अपने थंबनेल को बना सकते हैं अच्छा और सुंदर, है ना दोस्तों, काफी ज्यादा ही खूबसूरत थंबनेल। तो दोस्तों ये थंबनेल काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है। अगर आप इस प्रकार का थंबनेल बनाना चाहते हैं तो आप बहुत आसानी से बना सकते हैं। कैसे बनाना है तो ये मैंने आपको बहुत आसान तरीके से बता दिया है। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो को पॉज करके देखिए, बिल्कुल समझ में आएगा। और दोस्तों नहीं समझ में आता है तो आप हमें कमेंट्स कीजिए, मैं इससे भी अच्छे तरह से एक्सप्लेन करके आपके लिए वीडियो अपलोड करूंगा, ठीक है। तो कमेंट्स करना ना भूलिए। तो दोस्तों I hope ये वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आया होगा, तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दे और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में फर्स्ट बार विजिट किए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को अभी के अभी लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह का लेटेस्ट से लेटेस्ट नॉलेजेबल वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, गुड बाय।